Hello friends and welcome to my channel Titu's class. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक्टिविटी बुक जो कि मैंने DIY किया है और ये एक्टिविटी बुक मैंने best out of waste material से बनाया है। मीन्स जो पुरानी किताबें होती हैं, मैगज़ीन होते हैं, उससे मिला करके बनाया है। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये प्री स्कूलर्स के सारे टॉपिक को कवर करता है, इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, ईवीएस। तो आप भी अपना टाइम यूज करके इस तरीके की एक्टिविटी बुक बना सकते हैं और बच्चों को दे सकते हैं। यकीन मानिए बच्चों को इसे करने में बड़ा ही मजा आएगा, बिकॉज इसमें बहुत सारी activities भी हैं और कुछ worksheets भी इंक्लूडेड है, तो सिर्फ मजा ही नहीं आएगा, उनकी पढ़ाई भी इसके साथ-साथ पूरी होती रहेगी। तो ये जो बुक बनाया मैंने 3 to 6 years age old kid के लिए, की एज को ध्यान में रख के बनाया है कि जिससे nursery के बच्चों के लिए भी ये करने में इजी हो और जो बच्चे क्लास 1 में हैं उनके लिए भी इजी हो। सो लेट्स स्टार्ट। एक टिप देना चाहूंगी कि जब भी आप इस तरीके की एक्टिविटी बुक बच्चे से करवाएं या मैगज़ीन भी आप करा सकते हैं, इसको मैं मैगज़ीन भी कहती हूँ, diy मैगज़ीन भी आप इसे कह सकते हैं, बिकॉज इसमें बहुत सारी ऐसी activities है जो एक मैगज़ीन में होती है। और मैंने जो इसमें जो पिक्चर्स वगैरह इसमें मैंने पेस्ट किया है तो मैंने कट करके ही पेस्ट किया है बहुत सारी चीजें। तो आप जब भी बच्चे को इस तरह की एक्टिविटी कराएं तो उनके साथ जरूर बैठें और उन्हें थोड़ा सा गाइड कीजिए कि किस तरीके से करना है, तो उनको इंटरेस्ट ज्यादा आएगा करने में। So let's start now. Draw the picture by using scale. ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये मैंने, अ, ड्राइंग का रखा हुआ है बिकॉज मेरी बेटी को ड्राइंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो इसीलिए ये मैंने कवर में भी इसीलिए रखा है कि बाद में जब वो कलर करेगी तो ये बिल्कुल इस बुक का कवर बन जाएगा। ये मैंने सिंपल चार्ट पेपर से बनाया है। चार्ट पेपर को मैंने फोल्ड करके कट करके स्टेपल कर दिया है यहाँ पे, और ये छोटा सा एक एक्टिविटी बुक या आप मैगज़ीन कह सकते हो DIY बन गया है। तो यहाँ पे बच्चा स्केल यूज करके इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप ड्राइंग करेगा, इससे वो ड्राइंग भी सीखेगा। My next question is write the type of transport. बच्चे को lkg में कराया जाता है land transport, water transport, air transport. तो यहाँ पे उसको खाली लिखना है देख करके which type of transport it is. Next is help the car to reach its destination. This is mazes. यहाँ पे बच्चे की जो प्री राइटिंग स्किल्स होती है वो प्रैक्टिस होती है। इस तरीके से बच्चे ने पेंसिल से वे बनाना है इस कार के लिए जिससे वो अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच पाए। अगर बच्चा पेंसिल पकड़ना नहीं सीखा है तो आप उसे क्रेयॉन भी दे सकते हैं।
Now next question is underline your C R words. जब सीनियर केजी में बच्चे आते हैं तो वो थोड़ा-थोड़ा जो वर्ड्स है, स्मॉल वर्ड पढ़ना सीखते हैं और क्लास वन में तो काफी पढ़ाई होती है कि बच्चे को पढ़ने के लिए दिया जाता है, तो आप उस हिसाब से स्टैंडर्ड के हिसाब से बच्चे को इस तरीके का क्वेश्चन दे सकते हैं। जैसे ये सी आर है, इस तरीके से और भी जो क्वेश्चन बनते हैं सी एच वर्ड्स आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने एक छोटी सी स्टोरी बनाई है जिसमें सिर्फ सी आर वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं। Crane and crow are best friends, crab don't like them. C R C R, देखिए क्रेन में भी सी आर आ रहा है, क्रो में भी आ रहा है, क्रैब में भी आ रहा है। One day the crab plan to bite them. Crane and crow hide behind a tree. Crab fail to do the crime. The cruel crab disappointed. Crane and crow cheered. तो यहाँ पे सी आर वर्ड्स बहुत सारे हैं, तो बच्चे को इसको इधर आप अंडरलाइन करने कह सकते हैं या फिर सर्कल करने कह सकते हैं। Next question is very simple, colour the picture using the colour codes. ये nursery के बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, वो कोड देख करके इसमें कलर करेंगे। जैसे फर्स्ट वन रेड, वन मैंने रेड दिया है, two yellow, number two is yellow, three is orange, like this. आप भी इस तरीके से कोई भी ड्राइंग बना सकते हैं, उन्हें कोड दीजिएगा, इससे इंटरेस्ट और बढ़ जाएगा और बच्चा कलर पहचानना और नंबर्स पहचानना भी से सीखता है, आइडेंटिफिकेशन सीख जाता है। Join the dots and colour. Again the pre writing skill activity, और we can say that pencil gripping. जो बच्चे की पेंसिल ग्रिपिंग होती है ना, इस तरीके से पेंसिल को पकड़ के जो उनकी फाइन मोटर स्किल जो हम डेवलप करते हैं वो इस तरीके की एक्टिविटी से करते हैं। तो ऐसे एक्टिविटीज को nursery के बच्चे के लिए आप इंक्लूड जरूर कीजिए। अप टू सीनियर केजी आप इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड और बनाइए और बच्चे को दीजिए। Next is write the beginning sounds. यहाँ पे सिर्फ बच्चे को बिगिनिंग साउंड लिखना है, phonics वर्कशीट है ये। सपोज यहाँ पे मैंने ए एल एल लिखा है, बच्चे को आइडेंटिफाई करना है, this one is ball, so he और she will write B A L L. This one is cap, only C A P cap, F L O W E R, A N T ant, butterfly, parrot, tortoise, inkpot, elephant, envelope, then hen, hat and ice cream. तो ये भी आप बच्चे को जरूर इंक्लूड कराएं। My next question is match the emojis. यहाँ पे कुछ इमोजी बनाया है मैंने और इसको बच्चे को मैच करना है। तो ये जनरल अवेयरनेस की क्वेश्चन है, आप इंक्लूड करा सकते हैं इसको। कुछ इमोजी के मीनिंग तो मुझे भी नहीं पता थे, तो यहाँ पे जब मैंने ये बनाया तो कुछ इमोजी नए मुझे जो पता चले उसको भी मैंने इंक्लूड किया, जिससे बच्चे की English भी थोड़ी इंप्रूव हो। मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे। First one is happy, second one winking. ये देखिए इसकी एक आंख बंद है तो इसे हम विंक कहते हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है winking. Third one is squinting. Squinting means अधखुली आंखों से देखना। अधखुली मतलब जब सूरज की रोशनी आंखों पर पड़ती है तो हम आंखें मींचते हैं, तो उसे कहा जाता है squinting. Next one is angry.
Next this one is crying, this one is innocent. यहाँ पे जो सिर पे इस तरीके से बना रहता है इमोजी के, इसे कहते हैं इमोजी विद अ हेलो, इसे हेलो कहा जाता है। और ये इनोसेंट की इमो, इमोजी है, मीन्स नादान। यहाँ पे देखिए दिस वन इज टायर्ड, तो ये खाली बच्चे को मैच करना होता है। Next is spell in the missing letters. This one is Hindi question, अ आ ई ई उ ऊ ए ए ओ औ अम आ। तो यहाँ पे जैसे इंग्लिश में हम देते हैं मिसिंग लेटर, उसी तरीके से हिंदी का दिया है। चित्र के सामने पहला अक्षर लिखिए। This one is beginning sound of Hindi. पहला अक्षर मतलब सिर्फ पहला वाला अक्षर लिखेंगे, फर्स्ट साउंड। अनार, देन आम, देन अमरूद, ईख, इमली, उपवन, लाइक दिस। इसमें आप और क्वेश्चन भी इंक्लूड कर सकते हैं। Next is maths skip counting. This one is very interesting. ये बच्चे को सीनियर केजी में होता है। This one is skip counting of 2, 2 4 6, then plus 2 8, then plus 2 10, like this. 5 10 15, skip counting of 5. This one is skip counting of 3. तो इस तरीके से बच्चे को बता देना होता है और उसे ये कंप्लीट करने के लिए दिया जाता है। अरेंज इन ascending order, छोटे से बड़े में यहाँ पे अरेंज करना है। Next this one arrange in descending order, बड़े से छोटा। Next question is write the number names. यहाँ पे मैंने 120, 158, 170, 99, 55। आप ज्यादा भी दे सकते हैं, कम भी दे सकते हैं और बच्चे के स्टैंडर्ड के हिसाब से दे सकते हैं। nursery में सिर्फ 10 तक कराया जाता है, आप 10 तक दीजिए। जूनियर केजी में बच्चे को 50 तक दीजिए, सीनियर केजी में आप 100 तक दे सकते हैं, क्लास 1 में अबव 100। Next is brain boosting activity of maths. ये देखिए मैथ्स की ब्रेन बूस्टिंग एक्टिविटी है। इसमें मैंने दो चीज इंक्लूड किया है, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। जो बच्चे को एडिशन और सब्ट्रैक्शन बहुत अच्छे से आ जाता है, सीनियर केजी के बच्चे, उन्हें आप इस तरीके की क्वेश्चन दे सकते हैं। क्वेश्चन बनाने का सरल तरीका ये है कि आप सबसे पहले खुद लिख करके question suppose four plus one equal to five आपने लिख दिया, one plus two equal to three लिख दिया, फिर आप उसको रब कर दीजिए और यहाँ पे आ गया आंसर। फिर आसानी से आपका क्वेश्चन सेट हो जाएगा। बच्चे को सिर्फ यहाँ पे फिल करना है कि यहाँ पे वो जो नंबर फिल करेगा उसका एडिशन भी 5 आना चाहिए और यहाँ पे वर्टिकली भी 5 आना चाहिए। मीन्स हॉरिजॉन्टली वर्टिकली जो नंबर दिया है वही एडिशन में आना चाहिए। यहाँ पे भी देखिए 5 7 देन 7 5। जरूरी नहीं है नंबर सेम हो, यहाँ पे जैसे मैंने डिफरेंट नंबर का क्वेश्चन दिया है। This one is 8 5 and 9 4। 6 plus 2 equal to 8, 3 plus 2 equal to 5 and here 2 plus 2 equal to 4 and 6 plus 3 equal to 9। यहाँ पे नेक्स्ट देखिए मैंने सब्ट्रैक्शन दिया है, 4 minus 2 equal to 2, 1 minus 0 equal to 1। Same time vertically 2 minus 0 equal to 2 and 4 minus 1 equal to 3। Here 5 minus 4 1, 2 minus 2 0, 4 minus 2 2, 5 minus 2 3। तो ये आप जरूर इंक्लूड कीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग है और बच्चे के ब्रेन बूस्ट के लिए भी बहुत अच्छा है।
Next is English opposite words, small, big, day, night, hot, cold, जो अपोजिट हम बच्चे को कराते हैं आप इससे ज्यादा कम अपने हिसाब से इंक्लूड कर सकते हैं। फिल इज एम आर, यहाँ पे इज एम आर जो सीनियर केजी का सिलेबस होता है, I am, you are, they are, we are, she is, he is, like this, यहाँ पे ये फिल करना है। Use of vowel a and the, यहाँ पे वावेल ए जो होता है, वावेल ए एन और द का यूज करना है। सॉरी, यहाँ पे क्वेश्चन में वावेल नहीं आएगा, use of a and the आएगा। यहाँ पे हम जैसे एन को वावेल के आगे यूज करते हैं और ए को कंसोनेंट के आगे यूज करते हैं और द को कोई यूनिक चीज होती है उसके आगे यूज करते हैं। तो उस हिसाब से मैंने क्वेश्चन बनाया है। यहाँ पे जैसे मैन है, बाइक है, ऑरेंज है, तो यहाँ पे ये कंसोनेंट है, then again consonant, then vowel, यहाँ पे एन आ जाएगा, लाइक दिस। वावेल कंसोनेंट की मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। वहां पे यूज ऑफ ए एन और द को मैंने बहुत क्लियरली समझाया है। नेक्स्ट इज राइट ई ई और ई ए, यहाँ पे ई ई फिल करना है और ई ए जो स्पेलिंग प्रैक्टिस होती है। Suppose this one is P E A P, this one is T E A T, this one is F R E E free, then S L E P sleep, again tree, then M E A T meat. तो आप कोई भी स्पेलिंग जो बच्चे को प्रैक्टिस करा रहे हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। Match the rhyming words. Rhyming words जब हम बच्चे को पढ़ाते हैं तो सेम सेम क्वेश्चन देते हैं। Suppose man, fan, bat, cat, rat, mat, तो बच्चे को ऐसा लगता है कि जो स्पेलिंग लास्ट में सेम होती है वही होता है राइमिंग वर्ड्स, जबकि ऐसा नहीं है। हमें सिर्फ एंडिंग साउंड पे कंसंट्रेट करना होता है। और यहाँ पे देखिए मैंने वैसा ही दिया है, shoe, to, mat, cat, beep, sleep, I, my, pen, ten, R, car, by, Y, thin, chin, back, jack, you and to, like this. इस तरीके की थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बच्चे को दीजिए सीनियर केजी और क्लास वन में। Match the correct blends. Blends मैंने इसके पहले भी पढ़ाया है, इनिशियल और फाइनल ब्लेंड्स जो होता है। इनिशियल ब्लेंड में हम फ्र, ब्ल, स्म, स्ट, प्र, स्न ये सारी चीजें पढ़ते हैं। फाइनल में हम पढ़ते हैं इट, इंक, स्क, एंग, एल्क, एंट। तो यहाँ पे यूज कैसे करते हैं, फ्र प्लस ओ जी फ्रॉग, तो बच्चे को खाली यहाँ पे मैच करना है। फ्र को ओ जी के साथ, बी एल ब्ल ऑट, स्म ऑल, स्ट ऑप, प्र एम स्न अग, एम मी इंट मिंट, ब अल्क बल्क, लाइक दिस। तो इसे इस तरीके से मैचिंग करना है। तो बच्चे की जितनी प्रैक्टिस होगी उतना अच्छा वो इंग्लिश वर्ड्स बना पाएगा और पढ़ पाएगा। तो ये phonics वर्कशीट है, ये आप जरूर इंक्लूड कीजिए।
My next question is singular plural, senior KG syllabus. Orange, एक ऑरेंज, ऑरेंज लिखते हैं हम, और ज्यादा हो तो हम लिखते हैं oranges, boxes, cakes, bus like this, buses like this. Next is join the dots and colour the picture. Again pre writing readiness, इस तरीके से पेंसिल चलाना होता है और इसमें colouring activity for concentration. Colouring की एक्टिविटी बच्चे को जरूर दें और उसे इंस्ट्रक्शन दीजिए कि कलर बिल्कुल बाहर ना आए। इंस्ट्रक्शन देंगे तो बड़े गौर से करेगा और कंसंट्रेशन के से करेगा, और अगर आपने इंस्ट्रक्शन नहीं दिया तो वो ऐसे कुछ भी कलर कर देगा और कोई मतलब ही नहीं निकलेगा। तो इस तरीके से आप कलरिंग एक्टिविटी बच्चे को जरूर कराएं। इसमें नेम ऑफ द फ्रूट है, उसको आइडेंटिफाई भी करना है ये फ्रूट कौन सा है। Next is see the picture and answer the questions. इसमें मैं बता रही हूँ आप अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हैं। अगर बच्चा बहुत छोटा है तो आप उसे सिर्फ पिक्चर एक बार दिखा दीजिए, फिर कॉपी को इस तरीके से बंद कर दीजिए और पूछिए which animal is shown in the picture और you have seen in the picture. तो बच्चे ने देखा है तो वो बताएगा हाउ मेनी बलून्स, इस तरीके से। और अगर उसे लिखना आता है वो सिंपल ये क्वेश्चन के आंसर्स लिखेगा यहाँ पे, which animal is showing in the picture, rabbit, how many balloons are there, count and write, what are the colour of clouds, here you can see white colour, how many trees are there in the picture, यहाँ पे भी ट्रीज को काउंट करके लिखेगा, what does rabbit do in the picture. तो बच्चे की थिंकिंग स्किल को भी ये एनहांस करता है। तो इस तरीके का क्वेश्चन जरूर दीजिए। यहाँ पे बच्चा सोचेगा कि रैबिट क्या कर रहा है, बलून उड़ा रहा है, खेल रहा है, क्या कर रहा है, तो वहां पे उसे वो लिखना है। Next is complete the pattern. यहाँ पे मैंने A B A B, A A B, A B C, C B A तीन पैटर्न इंक्लूड किए हैं। ये बच्चे को जरूर दीजिए। इस तरीके की रीजनिंग उसके माइंड को बहुत बूस्ट करता है। इसकी भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। कॉपी द पैटर्न, दिखने में ये बहुत सिंपल है बट ये उतना सिंपल नहीं है, बिकॉज बच्चे को एक एक बॉक्स में एक एक कलर देख करके सेम सेम वही वही कलर यहाँ पे दूसरे बॉक्स में कॉपी करनी है। Next question is very interesting. This is a design like a rangoli, जो हम ट्रेडिशनल, हमारा जो इंडिया का ट्रेडिशन है तो उसी पर मैंने बेस करके क्वेश्चन कर दिया है, बिकॉज ये इस तरीके से क्वेश्चन डॉट डॉट के क्वेश्चन आते हैं तो मुझे ऐसा लगा ये तो हम पहले रंगोली ही बनाते थे इस तरीके से डॉट डॉट। तो आप सिंपल भी दे सकते हैं, मैंने तो ये कुछ भी बना दिया है, बहुत अच्छी रंगोली नहीं है मेरी, बट आप एक छोटे रंगोली से भी शुरू कर सकते हैं। That is a very good art. आप बच्चे को साथ ही साथ आर्ट भी सिखाएंगे और उसका जो इंटेलिजेंस लेवल है वो भी बढ़ेगा। कैसे? क्योंकि आप यहाँ पे जो डॉट दिए बच्चा, बच्चे को सेम डॉट दे दीजिए, वो कॉपी करके सेम डिजाइन यहाँ पे बनाएगा और उसको कलर भी करना है। तो ये बहुत अच्छा है बच्चे के लिए, उसे बहुत इंटरेस्ट आएगा। आप एक बार इंक्लूड करके देखिए। छोटा है तो इजी दीजिए, ओनली ये स्क्वायर दे दीजिए, थोड़ा बड़ा है तो आप उस हिसाब से लेवल बढ़ाते जाइए।
My last question is find the difference. यहाँ पे देखिए बच्चे को करने में ये बहुत मजा आता है, उसकी ऑब्जर्वेशन स्किल बहुत डेवलप होती है। यहाँ पे सपोज ये एक फ्रॉक है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे हैंगर है, यहाँ नहीं है। यहाँ पे देखिए, this one is green colour, this one is white colour. तो वो डिफरेंस उसको फाइंड आउट करके यहाँ पे, अ, सर्कल करना, इधर सर्कल करना या वो बताएगा। तो ये जो मैंने DIY मैगज़ीन या एक्टिविटी बुक कुछ भी कह सकते हैं आप, अ, ये जो बनाया है अपने बच्चे के लिए, होप कि आपको ये आइडिया पसंद आया होगा। अगर आपके पास भी कोई इसी तरीके का आइडिया है तो आप कमेंट्स बॉक्स पे लिखकर ज़रूर शेयर करें। और पसंद आया है ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।